चलिए आज बनाते हैं कुछ चटपटा सा नाश्ता आज हमारे किचिन में बन रहा है पालकवडी पालकवडी बनाना काफी आसान है और इसका एक बहुत ही यूनिक तरीका आज इस वीडियो में आप सिखेंगे इससे बनाने के लिए कुछ भी बाहर से असे स्पेशल खरीदन की जरुवत नहीं है किचिन में जो चीजें है उसी से इसे आप इजिली बना सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने एक कप बेसन ले लिया है साथी वनफोर्ट कप चावल का आठा एक चम्मच कुटी हुई लैसून और हरी मिर्ची एक चम्मच लिया है यह बढ़ा सा नमक स्वादनुसार आधा चम्मच जीरा और खूप सारा हरा धनिया अच्छे से वाश करके बहुत बारी किसे कट कर लेना है सबसे पहले इन सभी चीजों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है सूखा ही उसके बाद हलका हलका सा पानी डालते हुए आपको इसका मिक्स्टर बनाना है मिक्स्टर जो है बहुत ज्यादा गाढ़ा भी नहीं चाहिए और बहुत ज्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए यह एक परफेक्क कंसिस्टेंसी है जो पत्तों पे इजली चिपके ऐसा आपको मिक्स्टर बनाना है यहां पे मैंने पालक के ऐसे बड़ बेल लें. इससे क्या होगा है? वन को ड़ा होगा. अग्यक्त नेए जो ज़िए जब आप ड़ाटती लिएयोर क्रिएजेगे. अग्छल नेए खुल सुपने और फॉल्प सब्रगाल। और इसके उपर भी हमको इस तरीके से बेशन का घोल लगाना है छोटे पत्ते हैं तो आप दो या तीन चार पत्ते भी ले सकते हैं और अब इसे हम रोल कर देंगे तो पत्ली से एक लेयर लगानी है और दोनों पत्तों को इस तरीके से आपको रोल कर देना है बड़े पत्तों में दोई काफी हो जाते हैं तो ऐसे आपको रोल बना लेने हैं सारे तो यहां आप देख सकते हैं मैंने इस तरीके से रोल बना लिये हैं छोटे पत्ते थे तो मैंने तीन पत्ते लिये हैं बड़े बड़े पत्तों में किवल दो ही उज़ किये हैं आगे एक अच्छे से गरम होने पे ही तेल आड़ करें और गैस का जो फ्लेम है थ्रूआउट रेसिपी हमें एक्तम लो रखना है नहीं तो यह जो पत्ते हैं यह उपर से तुरंत लाल हो जाएंगे लेकिन अंदर बेसन जो है वो कच्छा ही रह जाएगा साइट्स फ्लिप करते हुए आपको अलट पलट करते हुए इन्हें हर डारिक्षन से अच्छे से सेख लेना है कम तेल में बनने वाली यह बहुत अच्छी रेसिपी है अगर आप जल्दी में है तो आप इन्हें डीप फ्राइ कर सकते हैं अगर आपको और जादा हेल्दी बन कर लिया है तक यह अंदर तक अच्छे से फ्राइ हो जाए और अंदर का जो बेसन है वो भी कच्छा ना रहे तो इस तरीके से आपको इन्हें पूरा अच्छे से फ्राइ करना है तो गर्मा गरम पालक की जो वड़ी है एकदम रेडी है अभी बरसात शुरू होने वाली है तो यह चाय के साथ बनाने के लिए एक बहुत बढ़िया ओप्शन है रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें कमेंट करके बताएं आपको रेसिपी कैसी लगी फिर मिलेंगे हम एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई